हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए Plant hormones यानी कि पादप हार्मोन्स के खोजकर्ता को याद करने का ट्रिक लेकर आया हूं। ट्रिक बड़ा ही बेहतरीन है जिससे आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं, क्योंकि आपके जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं वहाँ पर खोजकर्ता पूछे जाते हैं और अक्सर हम थोड़े से कन्फ्यूज़न के कारण उनको गलत कर देते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पादप हार्मोन्स के खोजकर्ता और उसके कार्य, और उसके साथ-साथ हम ट्रिक को भी देखेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं ऑक्सिन्स या फिर हम जिसे ऑक्सिन भी कह सकते हैं। इसके खोजकर्ता है डार्विन और इसका कार्य है यह पौधों को ऊपर की ओर सीधा बढ़ाने में मदद करता है। अब इसके खोजकर्ता को कैसे याद करेंगे? तो ऑक्सिन्स नाम को हम कोरिलेट करेंगे ऑक्सीजन से, क्योंकि आ-, आपको ऑक्सिन्स कुछ ऑक्सीजन से मिलता-जुलता दिख रहा होगा, ठीक है। अब इसके खोजकर्ता है डार्विन, तो हम सीधे सोच सकते हैं कि ऑक्सीजन ना हो तो हमें क्या लगेगा, डर लगेगा। और आप इस समय देख रहे हैं कि जो कोरोना वायरस का क्राइसिस है उसमें ऑक्सीजन कितना इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर ऑक्सीन्स के लिए मैंने ट्रिक बनाई है ऑक्सीजन न होने का डर। तो ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीन्स और डर यानी कि डार्विन। तो आप इसे याद कर सकते हैं कि ऑक्सीजन की खोज किसने की थी, डार्विन ने की थी। अब बात करते हैं इसके कार्य की। तो इसका कार्य है यह पादप को ऊपर की ओर सीधा बढ़ाने में मदद करता है और इसे कहा जाता है एपिकल डोमिनेंस। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि प्लांट हार्मोन से रिलेटेड मैंने डिटेल में वीडियो बना रखे हैं, जिसमें कि जितने भी plant hormones हैं उन सब के बारे में मैंने डिटेल से बता रखा है और उस वीडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। चलते हैं अगले Plant hormones की ओर, जो कि है जिब्रेलिन्स। यदि बात करें हम जिब्रेलिन्स के खोजकर्ता की, तो इसके खोजकर्ता हैं कुरोसावा और इसका कार्य है यह बीजों को अंकुरित होने हेतु प्रेरित करता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं ट्रिक। तो जिब्रेलिन्स, तो यहाँ पर जिब्रेलिन्स कुछ ऐसा वर्डिंग आ रहा है जिससे आप कोरिलेट कर सकते हैं ज़बरदस्ती, जिब्रेलिन्स यानी कि ज़बरदस्ती, ठीक है। अब यदि हम किसी व्यक्ति को ज़बरदस्ती करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, बार-बार उसको कुरेदते हैं, ठीक है। यानी कि अगर हमें उससे कोई काम कराना है तो उसको बार-बार कुरेदना पड़ता है कि तुम ये काम कर लो, तुम ये काम कर लो। तो आप इस तरह से इस ट्रिक को याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं नीचे ट्रिक लिख दे रहा हूँ, ज़बरदस्ती किसी काम के लिए कुरेदना।
तो ज़बरदस्ती मतलब जिब्रेलिन्स और कुरेदना का मतलब कुरोसावा, ठीक है। तो आप इस तरह से इस ट्रिक के माध्यम से इसको याद कर सकते हैं। अब इसी ट्रिक से आप इसके कार्य को भी याद कर सकते हैं। कार्य क्या है? यह बीजों को अंकुरित होने हेतु प्रेरित करता है। तो आप इस तरह से भी याद कर सकते हैं कि जितने भी पौधे हैं उनके बीज हैं, जिब्रेलिन उन्हें ज़बरदस्ती कुरेद कुरेद कर अंकुरित होने के लिए प्रेरित करता है। चलते हैं अगले Plant hormones की ओर। अगला Plant hormones है साइटोकाइनिन और इसके खोजकर्ता है मिलर। अब इसके खोजकर्ता को याद करने के लिए ट्रिक है साइटोकाइनिन। तो साइटोकाइनिन का मतलब आप यहाँ पर याद कर सकते हैं एक तरह से साइको से, और इसके खोजकर्ता है मिलर। तो साइटोकाइनिन मतलब साइको और मिलर से आप याद कर सकते हैं किलर, यानी कि साइको किलर। तो इस तरह से आप दिमाग में बैठा सकते हैं कि कोई साइको व्यक्ति है और वो बहुत ही डेंजरस है, ठीक है ना, कि अगर उसको कोई भी चीज़ नहीं मिलती है तो वह किसी को भी जान से मार सकता है। तो आप इस तरह से कोरिलेट करके याद कर सकते हैं, साइटोकाइनिन मतलब साइको और मिलर यानी कि किलर। बात करते हैं हम साइटोकाइनिन के कार्य की, तो यह कोशिका विभाजन व पादप विकास में मदद करता है। तो यहाँ पर आप कैसे याद कर सकते हैं, इसके लिए मैं भी ट्रिक बता सकता हूँ। यहाँ पर लिखा है कोशिका, ठीक है, तो अगर आप बायो पढ़ते हैं तो आपको अच्छे से याद होगा कि साइटो वर्ड जो है वो सेल से रिलेटेड है, ठीक है, और काइनिन का मतलब होता है डिवीज़न। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कोशिका विभाजन यानी कि साइटोकाइनिन, ठीक है। तो यहाँ पर आप कार्य को भी इस ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। आइए चलते हैं अगले Plant hormones की ओर, जो कि है एबिसिसिक एसिड, जिसे हम शॉर्ट में ए बी ए भी कहते हैं। तो यदि हम बात करें इसके खोजकर्ता की, तो इसके खोजकर्ता है कांस व एडिकोट। अब इसे हम कैसे याद कर सकते हैं, तो एबिसिसिक, तो एबिसिसिक में क्या लिखा हुआ है, सिसिक, ये तो हम इसको कोरिलेट कर सकते हैं सिसक सिसक के रोना। अब यदि कोई व्यक्ति सिसक सिसक के रो रहा है तो हम कैसे सुनेंगे, कान से। तो यहाँ पे कांस लिखा हुआ है, तो आप इस तरह से याद कर सकते हैं कि एबिसेसिक अम्ल यानी कि सिसक सिसक के रोना, और किससे सुनते हैं, कान से, इसके खोज करता है कांस व एडिकोट। अब यहाँ पर बात आती है कि एडिकोट कैसे याद करेंगे, तो जब कोई यदि रोता है तो उसके आंसू निकलेंगे और उसके आंसू को हम किसमें पोंछेंगे, कोट में। अब ज़रूरी नहीं है कि कोई व्यक्ति कोट में ही पूछेगा, लेकिन यहाँ पर हमें ट्रिक बनाना है तो ट्रिक के लिए हमें कोट ही याद करना होगा, क्योंकि इसके नाम में है एडी कोट। अब बात करते हैं हम इसके कार्य की, तो यह एक वृद्धि रोधक हार्मोन्स है जो बीजों को सुसुप्तावस्था में रखता है। अब इसे कैसे ट्रिक से याद कर सकते हैं, तो यदि कोई सिसक सिसक के रो रहा है, क्यों रो रहा है, क्योंकि उसके वृद्धि को रोक दिया गया है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यह हार्मोन्स बीजों को सुप्तावस्था यानी कि अंकुरित होने से रोकता है, तो ये इम्पॉर्टेंट है।
और एबिसिसिक अम्ल एक वृद्धि रोधक हार्मोन्स है, ये दिमाग में होना चाहिए। आइए चलते हैं अगले plant hormones की ओर, जो कि है एथिलीन। तो यहाँ पर आप नाम में देख सकते हैं, लास्ट में है लीन, ठीक है। तो कोई भी आदमी कब लीन होता है, यानी कि कब एकदम लीन हो जाता है, तो यहाँ पर खोज करता है बर्ग। तो आप याद कर सकते हैं इस तरह से कि कोई भी व्यक्ति बर्गर खाने में लीन है। अब यदि हम बात करें कार्य की, तो यह फलों को पकाने में मदद करता है। तो आप इस तरह से भी याद कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति है वो बर्गर खाने में लीन है और इसके साथ साथ उसे फल भी पसंद है। यहाँ पर दो चीज़ मैं और बता दूँ, एथिलीन एक ऐसा plant hormones है जो कि गैस के रूप में पाया जाता है और दूसरा यह भी एक वृद्धि रोधक हार्मोन्स है, यानी कि एबिसिसिक अम्ल की भांति यह भी एक वृद्धि रोधक हार्मोन्स है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लोरिजेंस, जो कि एक plant hormones है और इसके खोजकर्ता एम चेलाख्यान। और बात करें हम इसके कार्य की, तो यह फूलों को खिलाने वाला हार्मोन्स है। तो आप इसको कैसे ट्रिक से याद कर सकते हैं, तो बड़ा अच्छा ट्रिक मैंने बनाया इसके लिए। तो फ्लोरी, फ्लोरी मतलब फ्लावर, ठीक है, यानी कि फूल। तो फूल क्या होगा, चेला, यानी कि कोई चेला है वो अपने गुरु को क्या चढ़ा रहा है, फूल चढ़ा रहा है। तो इस तरह से आप इसको कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। तो चेला ने फूल चढ़ाया किसके ऊपर, गुरु के ऊपर। तो इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि फ्लोरिजेंस की खोज किसने किया था, चेलाख्यान ने, और इसका कार्य है फूलों को खिलाना। वैसे भी यह नाम से मिलता जुलता है तो उसको याद करने की ज़रूरत नहीं, आप आसानी से याद कर सकते हैं। बस यहाँ पर आपको खोजकर्ता को कोरिलेट करके याद करना है। अगला plant hormones है ट्राउमेटिन, जिसे सर्वप्रथम बोनर और स्मिथ ने बीन यानी कि सेम के चोट लगे हुए भाग से अलग किया था। वही बात करें हम इसके कार्य की, तो इसका निर्माण घायल कोशिकाओं में होता है और यह पौधों के जख्म भरने का कार्य करता है। वही बात करें इसके ट्रिक की, तो यहाँ पर है बोनर और स्मिथ। तो बोनर से आप याद कर सकते हैं बॉलर, और स्मिथ का नाम आप सभी ने सुना होगा, क्रिकेट जगत में बहुत प्रसिद्ध है। तो हम यहाँ पर याद कर सकते हैं कि बॉलर स्मिथ हैं जो कि बूढ़े हो चुके हैं, हम इनको कह सकते हैं ताऊ। तो ट्रिक है ताऊ बॉलर स्मिथ ने ऐसी बॉलिंग की कि खिलाड़ी क्या हो गए, घायल हो गए। तो यहाँ पर आप घायल कोशिका ये कार्य भी याद कर सकते हैं। तो ताऊ बॉलर स्मिथ की बॉलिंग से खिलाड़ी क्या हो गए, घायल हो गए। तो आप इस तरह से इसे को रिलेट करके याद कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ट्रिक और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों और सोशल मीडिया पर शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप पहली बार हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद हमारे चैनल द्वारा नियमित रूप से वीडियो अपडेट और अच्छे अच्छे ट्रिक पाने के लिए सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, नहीं तो आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिल पाएगा।
तो आपको आज के वीडियो में कौन सा ट्रिक अच्छा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपने इस टॉपिक पर कोई ट्रिक बनाया है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पर ट्रिक बनाऊं तो आप कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले टॉपिक में अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।